नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। साल 2020 में यूपी कोरोना की दहशत से उभरा ही था कि कोरोना के नयेस्ट्रेन ने एक बार फिर सरकार की चिंता बढ़ा दी है। मेरठ में 2 साल की बच्ची कोरोना के नयेस्ट्रेन से संक्रमित पाई गई है। इसे लेकर वैसे मेरठ प्रशासन सख्त है, लेकिन बच्ची में मिले इस वायरस ने एक बार फिर लोगों की चिंता बढ़ा दी है। यूपी में कोरोना के नयेस्ट्रेन का पहला केस मेरठ में मिला है। इसे लेकर 2 साल की बच्ची में नए Corona virus के नयेस्ट्रेन की पुष्टि हुई है। यह परिवार 15 दिसंबर को Britain से मेरठ आया था। 4 दिन पहले 3 लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव मिली थी। नयेस्ट्रेन की जांच के लिए इनके सैंपल दिल्ली भेजे गए थे। बच्ची के सैंपल में संक्रमण मिलने के बाद लैब से सीधा शासन को रिपोर्ट भेजी गई। बच्ची में नयेस्ट्रेन के पाए जाने की पुष्टि मेरठ के डीएम और स्थानीय स्वास्थ्य अधिकारियों ने दी। बच्ची में संक्रमण मिलने के बाद उसके घर के आसपास के इलाके की घेराबंदी कर दी गई है। बच्ची के माता-पिता भी कोरोना की चपेट में हैं, हालांकि वे कोरोना के नयेस्ट्रेन से संक्रमित नहीं हैं। बच्ची या इस परिवार के संपर्क में आए या फिर आसपास रहने वाले लोगों की लगातार जांच कराई जा रही है। इसे लेकर मौके पर लोगों से बातचीत की Newz World India के संवाददाता मनवर चौहान ने।
संत विहार में हमारी टीम पहुंची हुई है और यहाँ जो इक्का दुक्का लोग मिल रहे हैं, जो ज़रूरत के लिए बाहर निकल रहे हैं, बाहर से आ रहे हैं। मेरे साथ सज्जन मौजूद हैं। अ, सर क्या नाम है आपका?
पारस जैन।
अ, पारस जी ये बताइए, अपने यहाँ आपके पड़ोस में जो, अ, कोरोना पॉजिटिव पार्ट 2 आया है बच्ची में, उसको लेकर के कितनी दहशत आप लोगों में है और क्या आप एहतियातन कर रहे हैं?
देखिए, दहशत तो नहीं है, परंतु हाँ जागरूक हम सभी हैं। सभी शारीरिक दूरी का पालन कर रहे हैं और साथ ही साथ जो शासन तथा प्रशासन ने दिशा निर्देश जारी किए हैं उनका भी अनुपालन किया जा रहा है। और सभी फिलहाल तो घर पे ही है। मैं भी किसी आवश्यक कार्य के लिए घर से बाहर निकला था, तो बस इतनी एहतियात हम अवश्य बरत रहे हैं।
तो यही स्थिति है। यहाँ पर एक लेडीज़ भी पहुँची है। अ, क्या नाम है आपका?
शीला।
शीला जी, आपके इलाके में कोरोना पॉजिटिव जो बच्ची है वो स्ट्रेंथ 2 की, अ, अ, पीड़ित है। क्या आप जानते हैं जो दूसरा वायरस इंग्लैंड से आया है और आप लोग किस तरह से यहाँ पर रह रहे हैं, क्योंकि दहशत तो
नहीं जी, हम तो कुछ नहीं जान पाते जी, कुछ नहीं जान रहे जी। हम तो अपने आ रहे जा रहे, हमें तो कल ही पता चला यहाँ पे ऐसा हो रहा जी, ना हमें कुछ नहीं पता था।
अच्छा, आपकी टेस्टिंग वेस्टिंग, अ, जो प्रशासन से की जा रही थी, कराई जा रही है नहीं?
सब, सब हो रही, सब नॉर्मल है जी।
टेस्टिंग हो रही है आपके यहाँ पर?
हाँ जी, खूब हो रही सबके यहाँ पे, गली गली में सब जगह हो पा रही है।
तो बिल्कुल जो टेस्टिंग थी वो तो कराई जा रही है। मेरे पास आप देखें साइड में कुछ, अ, जो सज्जन हैं, अ, अ, यहाँ निकल कर आए हैं, चूँकि हमारी टीम पहुँची हुई है तो लोगों को ये भी, अ, पता चल रहा है कि, अ, यहाँ पर, अ, जो पूरी स्थिति है उसको लेकर के लोग कितने अवेयर हैं। हालांकि हमने यहाँ जाना कि किस तरीके से लोग अपने ज़रूरत के काम के लिए ही निकल रहे हैं और वो पूरे तरीके से, अ, अवेयर हैं। इससे कैसे बचा जाएगा, ये जो पुराना कोरोना था सेम वही है। अ, सर क्या नाम है आपका?
नरेंद्र शर्मा।
अ, शर्मा जी, अ, आपके पड़ोस में एक इंग्लैंड से परिवार आया था, उसमें महज 2 साल की बच्ची कोरोना पॉजिटिव पाई गई है जो कि स्ट्रेन 2 है। तो आप ने कितना अवेयर हैं इससे और किस तरीके से आप एहतियात कर रहे हैं?
एहतियात यहाँ से जा ही नहीं रहे उस गली में, जहाँ कोरोना है वहाँ उस गली में कोई पहुँच ही नहीं रहा। और उधर से आने वालों की भी जो है रोका जा रहा है, भाई पुलिस इसलिए बैठाई गई, उधर का आदमी इधर उधर ज़्यादा ना घूमे।
तो क्या आप लोगों की टेस्टिंग की गई है यहाँ पर?
दो बार दो बार टेस्टिंग हो चुकी।
बिल्कुल दो बार टेस्टिंग हो चुकी है, लेकिन जिस तरीके से इलाके इलाके में पूरा सन्नाटा पसरा है, जो छोटे-छोटे बच्चे हैं वो केवल खड़े हैं, खेल नहीं रहे हैं। आप देखेंगे तस्वीरों में ये बच्चे जो यहाँ खेलते थे और यहाँ पूरा एक तरह से गहमा गहमी का माहौल रहता था, लेकिन इस स्ट्रेंथ टू के आने के बाद सभी घरों में कैद होने के मजबूर हैं। ऐसे में इसको रोकना आम जनता और प्रशासन, प्रशासन और शासन के साथ साथ आम जनता का भी इसमें अहम योगदान होगा, क्योंकि जिस तरीके से लोग कोऑपरेट कर रहे हैं, जाहिर तौर पर लगता है कि इस स्ट्रेंथ टू को यहीं रोका जाएगा।
यूके से लौटे छह लोगों में नए स्ट्रेन के लक्षण मिले हैं। इनमें से तीन की जांच बेंगलुरु, दो की हैदराबाद और एक की पुणे लैब में हुई। इनके सैंपल में कोरोना का नया स्ट्रेन पाया गया। नए स्ट्रेन को लेकर सरकार ने सतर्कता दिखाते हुए यूके से लौट रहे लोगों की जीनोम सीक्वेंसिंग कराई गई, जिसके बाद इसकी रिपोर्ट जारी की गई। इस घटना को लेकर News World India की टीम मौके पर जायजा लेने पहुंची।
UttarPradesh से Meerut में सबसे पहला कोविड स्ट्रेंथ टू का मामला सामने आया है और ये इलाका है Meerut के ट्रांसपोर्ट नगर थाना क्षेत्र का संत विहार। इस वक्त मैं मौजूद हूँ उसी जगह पर जहाँ 2 साल की बच्ची स्ट्रेंथ टू की पीड़ित पाई गई है। ये आप देखेंगे तस्वीरों में, यहाँ पर स्वास्थ्य विभाग ने और पुलिस विभाग ने बैरिकेटिंग कर दी है और पूरे इलाके में आप देखेंगे सन्नाटा पसरा हुआ है। कैमरामैन से कहूँगा चारों तरफ को दिखाएं कि यहाँ किस तरीके से लोग घरों में कैद हो चुके हैं और जो यहाँ बच्चों के सामान बेचने वाले लोग हैं वो आते जाते दिखाई दे रहे हैं, लेकिन खरीदार कोई नहीं है। आप तस्वीरों में देखिए अच्छे अच्छे आलीशान जो इमारतें हैं यहाँ बनी हुई हैं। इंग्लैंड का ये परिवार था और यहाँ कोरोना पॉजिटिव स्ट्रेंथ टू का जो केस मिलने के बाद इस इलाके को सील किया गया है। कैमरामैन से कहूँगा दिखाएं इस मकान को। ये जिस मकान के अंदर एसी लगी है ये वही मकान है जिसमें ये परिवार रहता था। हालांकि स्वास्थ्य विभाग ने इसको सील करने के बाद जो यहाँ टेस्टिंग थी वो शुरू कर दी। फिलहाल सभी के टेस्ट किए जा रहे हैं और एहतियातन इस इलाके को सील किया गया है, बैरिकेटिंग की गई है। यहाँ पुलिसकर्मी को भी तैनात किया गया है और हर आने जाने वाले को मना ही है कि यहाँ ना आए। हालांकि उधर एक गेट है कॉलोनी का, उसको भी बंद किया गया है। इधर से केवल एक एंट्रेंस दिया गया है कि ज़रूरत का सामान आदमी ले सके। ऐसे में इस स्ट्रेंथ टू के सामने आने के बाद लखनऊ में भी हड़कंप की स्थिति है। जो दिल्ली से रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई थी उस रिपोर्ट को लखनऊ शासन को भेज दिया गया है और बेहतर से बेहतर प्रयास शासन प्रशासन कर रहा है कि इस स्ट्रेंथ को यहीं रोक लिया जाए। हालांकि सीएमओ Meerut अखिलेश मोहन का कहना है कि जो बच्ची थी उसके अंदर किसी तरह का सिम्टम्स नहीं है, लेकिन वह पॉजिटिव है। बताया यह भी जाता है कि जो स्ट्रेन टू है और ये कोरोना है, इन दोनों में कोई खास अंतर नहीं है, लेकिन इसके जो सिम्टम्स होते हैं वो काफ़ी हावी होते हैं, काफ़ी भारी होते हैं, लेकिन अभी सिम्टम्स नहीं दिखाई दिए हैं। तो जाहिर तौर पर इस, इस कोरोना पार्ट टू को रोकने की प्रशासन की पूरी कोशिश है। लेकिन देखना यह भी होगा कि जिस तरीके से कोरोना को रोकने में देश ने शासन प्रशासन का साथ दिया, इस स्ट्रेंथ टू को रोकने के रोकने के लिए जनता किस तरह से सहयोग आगे करेगी। क्योंकि आम मार्केट में, आम इलाकों में देखा ये जा रहा है कि अभी लोग अवेयर नहीं है, मास्क का यूज़ नहीं कर रहे हैं और मार्केट्स के अंदर सोशल डिस्टेंस नहीं दिखाई देता है। तो यह भी देखना होगा कि आने वाले समय में प्रशासन इस तरह के लोगों पर क्या सख्ताई करेगा जिससे कि स्ट्रेंथ टू को बढ़ने से रोका जा सके।
अब नए स्ट्रेन के केस मिलने के बाद सरकार और सतर्क हो गई है। नए स्ट्रेन के बारे में अभी भी मिली जानकारी के अनुसार करीब 70 प्रतिशत ज्यादा संक्रमण है। यह स्ट्रेन कम आयु वर्ग के लोगों को ज्यादा प्रभावित कर रहा है। हालांकि इसके घातक होने की आशंका कम है। इसे लेकर मेरठ स्वास्थ्य विभाग का क्या कहना है, आइए सुनाते हैं।
इंग्लैंड से Meerut में आए एक परिवार की बच्ची Corona पॉजिटिव पाई गई है और वो भी स्ट्रेन टू, जिसको लेकर के हड़कंप की स्थिति है। लेकिन स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी लगे हुए हैं, शासन को रिपोर्ट भेजी गई है और इस बारे में जो जिला चिकित्सा अधिकारी हैं वो पूरे इलाके को सील करा चुके हैं और क्या-क्या कोताही बरती जा रही है। मेरे साथ खुद सीएमओ अखिलेश मोहन है, इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर इससे बचाव के लिए और क्या-क्या इंतजामात किए गए हैं और किस तरीके से इससे निपटने की तैयारियां की गई है। सर, सबसे पहले तो न्यूज़ में आपका स्वागत है। सर, कोविड स्ट्रेन टू जो है वो पाया गया है एक बच्ची में, तो क्या-क्या एहतियातन किया जा रहा है और सर वो बच्ची है कहाँ से आई थी और किन परिवारों में किस में थी वो और दूसरे लोगों की कैसी थी है?
एक परिवार इंग्लैंड से आया था यहाँ पे, जिसकी कोरोना पॉजिटिव आरटीपीसीआर टेस्ट में पाया गया। उनकी जांच के लिए, क्योंकि इंग्लैंड से आए थे, उनकी सैंपल दिल्ली जो डेजिग्नेटेड लेबोरेटरी है वहाँ भेजा गया, जहाँ एक बच्चे को, दो साल की बच्ची को ये स्ट्रेन पॉजिटिव पाया गया। इन लोगों को, पूरे परिवार को जो मानक के अनुसार मेडिकल कॉलेज के अंदर अलग क्वारंटाइन किया गया है, किसी से मिलने जुलने नहीं दिया गया है और स्वास्थ्य सबका, जहाँ तक कि बच्ची जो पॉजिटिव है उसका भी स्थिर है, किसी तरीके किसी को कोई परेशानी नहीं है।
कोई सिम्टम्स भी नहीं है, परेशानी नहीं है, लेकिन स्ट्रेंथ टू मिलने के बाद से हड़कंप की स्थिति है। शासन को रिपोर्ट भेजी गई है, हालांकि और लोग जो हैं उनको भी इस तरह की कोई समस्या नहीं है। लेकिन सर आप क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि स्ट्रेंथ टू पहले तो लोग काफ़ी इससे परेशान रहे, क्योंकि अब दोबारा से आया है, जो ट्रांसपोर्ट नगर का इलाका है उसको सीलिंग आपने कर दिया है। ऐसे में क्या संदेश देना चाहेंगे आम लोगों के लिए और किस तरह से वो रिएक्ट करें, क्योंकि कोरोना से बचना सभी की जिम्मेदारी है और दूसरों को भी इससे तभी फायदा होगा।
माननीय प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री जी का संदेश है, दो गज की दूरी, मास्क है ज़रूरी और हाथ धोना, अगर सब लोग इसका इस्तेमाल करें कोरोना का संक्रमण स्वयं रुक जाएगा। ये मेरा संदेश है। ये ध्यान रखना है कि इसे घबराने की ज़रूरत नहीं है, we have to take it head on और संयम का इस्तेमाल करें, कोई परेशानी की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ कंट्रोल में नज़र आ रहा है इस समय।
तो बिल्कुल UttarPradesh में पहला केस Meerut में मिला है, लेकिन स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों का साफ यही कहना है कि कोई घबराने की बात नहीं है, पैनिक होने की बात नहीं है, सबको आसानी से कंट्रोल किया जा सकता है। मास्क लगाएं, सोशल डिस्टेंस बनाएं। अपने सहयोगी रियासत अली के साथ मैं Munawwar Chauhan, news world India, Meerut.
फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। जुड़े रहिए News World India के साथ। धन्यवाद।